नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग बनाएँगे रेड वेलवेट केक, जो एनिवर्सरी केक है और ये हार्ट शेप में बनने जा रही है। तो इस हार्ट शेप के स्पॉन्ज को रेडी करने के लिए मैंने premix लिया था दो कप, एक कप दूध गया था, एक चम्मच cocoa powder गया था और colour mist का मैंने red powder का यूज़ किया था ताकि मुझे प्रॉपर कलर मिल सके। और यहाँ इसे मैंने दो घंटे ठंडा होने दिया था। अभी गर्मी का समय है तो ठंडा होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, क्योंकि फ़ैन के नीचे तो बिल्कुल भी नहीं रखना है। फ़ैन के नीचे रखने से स्पॉन्ज ठंडा होते ही वो थोड़ा सा हार्ड हो जाता है और काफ़ी क्रम्स निकलने लगता है। तो ये काम बिल्कुल नहीं करना है, नेचुरली इसे कूल कूल करना है। इसके बाद ही इसकी आप लेयर कट करें। और यहाँ पर एक लेयर को कट करके मैंने इसका क्रम्स निकाल लिया है, फाइन पाउडर बना लिया है मिक्सर जार में। तो ये इसका पाउडर बनाने के लिए आपको एकदम से ठंडा वाला चाहिए स्पॉन्ज, नहीं तो क्या होगा कि वो लड्डू बन जाएगा, मॉइस्ट रहेगा, तो फिर वो आपका जो प्रॉपर फिनिशिंग होता है रेड वेलवेट का वो नहीं मिल पाएगा। whipping cream इसमें मैंने ली है कुल 400 ग्राम। और इस तरह से आज के इस हार्ट केक को मैंने तैयार किया। ये एनिवर्सरी केक है और यकीन नहीं करेंगे, इसे आज मैंने साढ़े चार सौ रुपया में ही एक किलो दिया है। तो आप मुझे ज़रूर कमेंट करें कि जब आप वन के जी रेड वेलवेट केक बनाते हैं, हार्ट शेप में बनाते हैं, इतनी मेहनत करते हैं, तो आपको क्या पेमेंट मिलता है। तो यहाँ इस तरह से क्या करना है, हमें प्लास्टिक कार्ड से मिला लेना है। अगर आपके पास प्लास्टिक कार्ड नहीं हो तो घर की पड़ी हुई जो फाइल होती है प्लास्टिक वाली, उसे कट लगाकर आप कार्ड बना सकते हैं, कॉम्ब बना सकते हैं इस तरह से। यहाँ मैंने इस टॉल वाले केक का कॉम्ब लिया है। इसकी फिनिशिंग काफ़ी अच्छी आती है और देखने में भी अच्छा लगता है, तो इसी से मैं आज फिर से इफ़ेक्ट डाल रही हूँ। और एकदम से हमेशा की तरह आसान वाली ही केक डिज़ाइन लेके आती हूँ, जिसे बिना ट्रेनिंग के कोई भी बना सकता है। और यहाँ पर हार्ट शेप का मैंने पेपर को कट लगा के स्टिक कर लिया है, क्योंकि मुझे वो बीच वाला एरिया क्लीन चाहिए जिसमें मुझे लिखना है, जिनका एनिवर्सरी है उनका नाम। तो इस तरह से एक छन्नी ले लेना है और जो पाउडर है उसे इस तरह से अप्लाई कर लेना है ताकि हमारे केक को प्रॉपर रेड वेलवेट इफ़ेक्ट मिले। और बेहतरीन डिज़ाइन लगता है दोस्तों, बहुत ही आसान है। आप भी इस केक डिज़ाइन को ज़रूर ट्राई करें और मेरी तरह घर के कामकाज के साथ-साथ अपनी एक छोटी सी बिजनेस को घर से शुरू करें, क्योंकि हम होम बेकर किसी का गुलाम बनना पसंद नहीं करते, हम अपना अपनी आज़ादी नहीं बेच सकते हैं। इसलिए घर को देखते हुए हमें दो रुपया कमाना है। और जब हम बाहर काम करने जाते हैं तो घर से बिल्कुल दूर हो जाते हैं, बच्चों से दूर हो जाते हैं, फैमिली मेम्बर से दूर हो जाते हैं, प्रॉपर केयर नहीं हो पाता है उनका। तो इन सारे चीज़ों को ध्यान में रखते हुए हम घर बैठे भी बहुत कुछ कर सकते हैं।
और यहाँ पर क्या किया है मैंने, R11 nozzle का यूज़ किया है बॉर्डर डिज़ाइन देने के लिए। काफ़ी खूबसूरत इफ़ेक्ट आता है इससे। तो इस तरह से आज की ये 1 K G eggless red velvet cake बन करके एकदम तैयार है और बिल्कुल सस्ते बजट वाली गई है। आज तो मुझे कोई बेनिफिट हुआ ही नहीं है, क्योंकि साढ़े चार सौ में अगर 1 के जी हम डिलीवर करते हैं तो क्या मिल सकता है ये आप भी समझ सकते हैं। यहाँ इस तरह से धीरे-धीरे हल्के हाथों से इस पेपर को हटा लेना है और इसके बाद मैंने स्मॉल स्टार nozzle लिया है, उसे इस तरह से ड्रॉप निकाल दूंगी ताकि इसकी खूबसूरती में चार चांद लग जाए। और यहाँ इस तरह से मैंने इसमें डिज़ाइन तैयार कर दिया है और चॉकलेट जेल का यूज़ किया है मैंने नाम को लिखने के लिए। इसमें शाइनी इफेक्ट डालना है तो सिल्वर स्प्रे का यूज़ कर ले। और इस तरह से आज की ये 1 K G eggless red velvet cake तैयार है। मिलती हूँ मैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।